शाश्वत योगिक खेती प्रणाली को बढ़ावा देने के लिए मेहसाणा के गॉडली पैलेस में तीन दिवसीय प्रशिक्षण कार्यक्रम का आयोजन हुआ, जिसमें आत्मा प्रोजेक्ट के मेहसाणा के डायरेक्टर भरत भाई पटेल, अर्बन बैंक के जनरल मैनेजर प्रकाश पटेल, प्रभा की अध्यक्षा bk सरला दीदी, उपाध्यक्ष bk राजू भाई ने क्या सात्विक और पौष्टिक पैदावार के लिए कहा, वो सुनिए।
आज इस देश को आवश्यकता है कि जो आधार है रीढ़ की हड्डी के समान किसान, वो सबसे दयनीय स्थिति में है और अनेक कठिनाइयों का सामना कर रहा है। तो ये बहनें उन्हों के मनोबल को बढ़ाएंगी और आप सबके अंदर जो परमात्मा प्रेम है, पवित्रता का बल है, इस बल से माँ धरती को सशक्त बनाने की विधि भी उन्हों को सिखाएंगी।
आहार, ऐसा विचार और ऐसा आचरण, वो सब वो प्राकृतिक वो अनाज जो है उसके साथ जुड़ा हुआ है।
सभी मनुष्य का आहार सिर्फ धरती माता ही पूरी करती है और वो है किसान का खेत, जिसमें से पूरा शरीर बना हुआ है। और पंच तत्वों को प्रदूषित करके मनुष्य कभी तंदुरुस्त नहीं रह सकता।
वर्तमान समय किसानों की मनोवृत्तियों को परिवर्तित किया जाए, उनकी चिंतन धारा को चेंज किया जाए। प्रयास अनेक हो रहे हैं। प्राकृतिक खेती पर भी सरकार जागृत है, प्रेरणाएं दे रही है।
इसके अलावा प्रभा के गुजरात जोन संयोजक bk सुरेखा, कार्यकारी सदस्य bk राजेश दवे ने भी अपने विचार व्यक्त करते हुए शाश्वत योगिक खेती के अनगिनत लाभों और उसकी सरल प्रणाली की ओर सभी का ध्यान खिंचवाया।
आपके योगिक वाइब्रेशन सिर्फ वो ही स्वीकार सकता है जिस जो बायो है, चाहे वो माइक्रोब्स है, चाहे पौधा है, चाहे धरती के एटम्स है, क्योंकि ये सब जीव जैविक है। वहाँ अगर कोई सूखी लकड़ी पड़ी है तो आपके वाइब्रेशंस को कैच नहीं करेगा।
तीन दिन तक चले इस प्रशिक्षण कार्यक्रम में शाश्वत योगिक खेती के जानकारों ने खेती की इस पद्धति, मिश्रित फसल एवं फसल संरक्षण, योगिक गृह वाटिका, खेती में योग का प्रयोग एवं खेती के मॉडल पर विस्तार से जानकारी और प्रशिक्षण दिया।